तो दोस्तों, आज मैं आपको Agneepath yojana के बारे में बताऊंगा, इसका क्या टर्म एंड कंडीशन है, क्या एलिजिबिलिटी है, क्या सैलरी है, क्या उम्र सीमा है। तो अभी सेना में चार साल के लिए बच्चों का जो AgniVeer के तौर पर जो है भर्ती होने वाला एक योजना है Agneepath yojana, ठीक है। और इसका अभी आप देख रहे हो कि बहुत ज़्यादा विरोध हो रहा है और बिहार के साथ साथ दूसरे राज्यों में भी जो है इसका अभी विरोध हो रहा है। सरकार कह रही है कि अभी इसके बारे में जो युवा हैं उनको सही से इन्फॉर्मेशन नहीं है, जानकारी नहीं है, इसलिए वो इस चीज़ को समझ नहीं पा रहे हैं। तो सरकार का ये कोशिश है कि हम इस योजना के बारे में अच्छे तरीके से जो है लोगों को बताएं। तो सरकारी सूत्रों से जो जानकारी दी जा रही है उसमें कहा गया है कि सेना के रेजिमेंटल प्रणाली में Agneepath yojana के द्वारा कोई भी बदलाव नहीं होगा। पहले साल में जो भर्ती होने वाली है उसमें जो अग्निवीरों की संख्या है वो कुल सशस्त्र बलों की संख्या का जो है तीन परसेंट होगा। तो इस योजना के द्वारा जो बच्चों का जो भर्ती होगा उनको AgniVeer कहा जाएगा। ऐसा बताया जा रहा है कि यह जो Agneepath yojana है वो सशस्त्र बलों में जो है भर्ती के लिए एक समझ लीजिए कि एचआर मैनेजमेंट स्कीम है। और इस योजना में जो भी उम्मीदवार पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है, उनको जो है AgniVeer कहा जाएगा। और एक बार भारतीय वायुसेना में एनरोल ये हो जाएंगे तो फिर जो है उनसे चार साल के जो समय है उसमें जो है उनसे काम लिया जाएगा, काम करवाया जाएगा। तो इस योजना का मुख्य उद्देश्य है कि ज़्यादा संख्या में जो बच्चे हैं उनको सैन्य बलों में जो है वर्क करने का, काम करने का जो है अवसर दिया जाए। सरकार ने थल सेना, वायु सेना और नौसेना में चार साल के अनुबंध पर सैनिकों की भर्ती के लिए यह योजना जो है शुरू की है। इसमें अगर हम आयु सीमा के बारे में बात करें तो इस योजना के अनुसार जो है साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल के जो बच्चे हैं उनको सेना के तीनों अंगों में जो है शामिल किया जाएगा, ठीक है। चार साल तक जो है वो लोग सेवा देंगे और उसके बाद उनमें से जो है जो लोग रहेंगे तो हंड्रेड परसेंट अगर है तो उसमें ट्वेंटी फाइव परसेंट को जो है नियमित सेवा में रखा जाएगा और उसमें से चार में से तीन जो AgniVeer हैं वो अपना सेवा आगे फिर जारी नहीं रख पाएंगे, उनको फिर वहाँ से हटा दिया जाएगा। सरकार कह रही है कि जो लोग वहाँ से फिर हटेंगे उनके लिए अलग शिक्षा, नौकरी, कारोबार के लिए जो है उनको अन्य ऑप्शन जो है प्रोवाइड किए जाएंगे। चार साल के बाद जो AgniVeer जॉब से रिटायरमेंट हो जाएगा जिनका, उनको अगर पढ़ाई करने का है मन तो पढ़ाई कर सकते हैं आगे। अगर उनको कोई बिजनेस करना है तो वो बैंक से उनको लोन भी मिल सकता है। और उनको जो है ट्वेल्थ के समकक्ष जो है प्रमाण पत्र देकर ब्रिज कोर्स भी वहाँ पर करवाया जाएगा। जो अगर जॉब अपना करना चाहते हैं उनको केंद्रीय सशस्त्र सुरक्षा बलों या फिर राज्य पुलिस में उनको प्राथमिकता मिलेगी। अगर हम सैलरी की बात करें तो पहले साल में तीस हज़ार मिलेगा, उसमें से कट छट के जो है इक्कीस हज़ार मिलेगा। दूसरे साल में तैंतीस हज़ार है, उसमें कट छट कर तेईस हज़ार एक सौ मिलेगा। तीसरे साल में जो है उनको छत्तीस हज़ार पाँच सौ मिलेगा, उसमें से कट छट कर उनको पच्चीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये मिलेंगे। चौथे साल में जो है चालीस हज़ार रुपये हैं, उसमें से कट छट कर इनको अट्ठाईस हज़ार रुपये मिलेगा। ठीक है, और एज लिमिट मैंने बता ही दिया आपको, साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष है। और हर साल जो है आपको तीस छुट्टी मिलेगा और मेडिकल लीव दिया जाएगा मेडिकल एडवाइस के अनुसार। इसके अलावा आपको मेडिकल फैसिलिटी में सीएसडी प्रोविंस के अनुसार जो है सर्विस जो है हॉस्पिटल में इलाज करने का एक सुविधा भी दिया जाएगा। आपको लोन लेने का भी यहाँ सुविधा मिलेगा। इसके बाद आपको चार साल जब आप जॉब कंप्लीट कर लोगे तो फिर जो है टेन पॉइंट जीरो फोर लाख रुपए भी आपको यहाँ पर दिए जाएंगे। इसके बाद आपको लाइफ इंश्योरेंस जो है अड़तालीस रुपये, अड़तालीस लाख रुपए का लाइफ इंश्योरेंस यहाँ भी मिलता है। Thank you दोस्तों।